हाँ भाई काशीराम, लोड हो गई गाड़ी, ये लो तुम्हारी मजदूरी।
क्या बताएं, खेती करना बड़ा ही मुश्किल होता जा रहा है अब तो। खाद खरीदने के लिए लाइन लगाओ, ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर आओ, भाड़ा दो, मजदूर की मजूरी दो, फिर इतनी सारी बोरियां घर पर उतरवाओ, वहां भी हम माल को पैसा दो। यानी समय, पैसा और मेहनत सब लगाना है। अरे ये तो बिरजू दिख रहा है, बच्चे के साथ घूम रहा है, कोई सुध नहीं, खाद भी नहीं लाया अभी तक।
मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती।
क्या बात है बिरजू, खेती बाड़ी की फिक्र है कि नहीं? हम दोनों ने साथ में बोनी की थी, अब खाद डालने का समय आ गया है। अरे यूरिया लाओगे कि नहीं?
<laughs> अरे श्याम भैया, हम लोग यूरिया लेने ही तो गए थे और ले भी आए हैं।
हैं? यूरिया ले आए? कब, कहां से? तुम्हारी ट्रैक्टर ट्रॉली तो लगी ही नहीं, फिर?
भैया यह है नए जमाने का खाद, ट्रैक्टर ट्रॉली में नहीं झोले में लेकर आते हैं।
इतनी सी बोतल में यूरिया? क्यों मजाक कर रहे हो भाई?
श्याम भैया, यह है IFFCO nano urea, इसमें और भी कई विशेषताएं हैं। मैंने IFFCO के अधिकारी से सारी जानकारी ले ली है।
तो बिरजू भैया, ये जानकारी हमें भी तो बताओ।
ठीक है, तो सबको चौपाल में लेकर आओ, वहीं बताता हूं सब कुछ। राम राम सभी भाइयों को। बड़े चमक रहे हो भैया। बात ही कुछ ऐसी है, सुनोगे तो तुम भी उछल पड़ोगे। क्या कोरोना चला गया? <laughs> बेटा, कोरोना से बचाव तो हमने कर लिया है वैक्सीन लगवाकर। अब बारी है फसलों की पैदावार और गुणवत्ता बढ़ाने की, साथ ही जल, माटी और पर्यावरण को बचाने की। ये ये देखो,
अरे बिरजू भैया, ये कौन सी दवा है, किसे पिलानी है?
पिलानी नहीं है, छिड़कनी है, वो भी पौधों की पत्तियों पर।
ये है IFFCO Nano Urea, विश्व का पहला तरल यूरिया। 45 किलो यूरिया का दम अब इस आधा लीटर बोतल में है बंद।
IFFCO Nano Urea, पहला तरल यूरिया। क्या बात करते हो दादा, 45 किलो खाद की बोरी अब आधे लीटर की इस बोतल में।
हाँ रघु, ये कमाल की तकनीक लाया है IFFCO, जो बरसों से हमारा साथी है, हमारा हितैषी है। और पता है भाइयों, हमारा IFFCO सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि विश्व की सबसे बड़ी सहकारी संस्था है। साथियों, IFFCO की इस तकनीक के माध्यम से अब हम फसलों की पैदावार ज्यादा ले सकेंगे, वो भी कम खर्चे में, क्योंकि इसका दाम भी दूसरे यूरिया से लगभग सत्ताईस रुपए कम है।
सत्ताईस रुपए खाद में कम, ट्रैक्टर ट्रॉली मजदूरों का खर्चा कम और इन्हें रखने के लिए जगह भी लगेगी कम। <laughs> अरे वाह भैया वाह।
हाँ भैया, नैनो तरल यूरिया के उपयोग से उपज की गुणवत्ता बढ़ेगी और साथ ही साथ पर्यावरण भी दूषित होने से बचेगा, क्योंकि Nano Urea के प्रयोग से किसी भी प्रकार का घातक रसायन या गैस नहीं निकलती जो मिट्टी, जल या हवा को दूषित करे। क्या बात है भैया, और इसका उपयोग बहुत आसान है। एक एकड़ के लिए एक बोतल, तो एक बोतल Nano Urea को दो बार में प्रति छिड़काव 125 लीटर पानी में घोलकर फ्लैट फैन या कट नोजल द्वारा स्प्रेयर की सहायता से फसल की बुआई के 25-30 दिन पर एवं दूसरा छिड़काव फसल में फूल आने के एक सप्ताह पहले पत्तों के ऊपर छिड़कना होगा।
पत्तों के ऊपर? वो क्यों?
क्योंकि इस तकनीक में यूरिया में मौजूद नाइट्रोजन के कणों को बहुत छोटा कर दिया है, जो पत्तियों में मौजूद छिद्रों के द्वारा आसानी से पत्तियों के अंदर चला जाता है और पोषण पूरे पौधे को मिल जाता है। अरे हाँ, छिड़काव करते वक्त मास्क और दस्ताने पहनना मत भूलना। क्यों भाई, इसके छिड़काव में कोई खतरा है क्या? नहीं माधव भाई, खतरे की कोई बात नहीं, लेकिन खेत में किसी भी दवा या खाद को छिड़कते समय नुकसान हो या ना हो, सावधानी के तौर पर मास्क और दस्ताने पहनना ही चाहिए।
हम्म, लेकिन बारिश के दिनों में तो छिड़काव करना मुश्किल होगा।
हाँ भैया, बारिश के मौसम में थोड़ी सावधानी तो रखनी पड़ेगी। बारिश जब बंद हो तब छिड़काव करें, और अगर छिड़काव के 10 से 12 घंटों के अंदर बारिश हो जाए तो दोबारा छिड़काव करना पड़ेगा। यानी सभी फसलों के लिए अब एक ही दमदार खाद, IFFCO Nano Urea.
मतलब अब खेतों की हरियाली और परिवार की खुशहाली का जिम्मेदार IFFCO nano urea. अरे बिरजू दादा, ये भी तो बताओ कि IFFCO nano urea की बोतल मिलेगी कहाँ?
साथियों, IFFCO nano urea उपलब्ध है IFFCO के सभी किसान सेवा केंद्रों में, IFFCO ई बाजार के सभी केंद्रों में, उनके डीलर्स के पास, आईएफएफडीसी के डीलर्स के यहाँ और साथ ही विभिन्न सहकारी समितियों में भी अब उपलब्ध है IFFCO nano urea तरल की बोतल।
गई खेतों की किस्मत, जाग गई धरती की ताकत, तरल रूप में यूरिया बोतल में भर कर आया रे।
IFFCO का सर्वोत्तम उत्पाद देखो आया है, IFFCO nano urea किसान के दिल पर छाया है।